समस्कार दोस्तों Welcome to my channel आज की जो वीडियो में करने वाला हूँ उसमें मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह से यूटर्ण लेते हैं एक नॉर्मल स्पेस में पहले मैं यूटर्ण लेके दिखाऊंगा कार आपने कौन सी स्पीड में रखनी है यूटर्ण लेते समय और आपने क से पहले और यूटर्ण करने के बाद आपका स्टेशिंग कंट्रोल क्यासा होना चाहिए का ऐसा होना ब्लेट सबस्कें तो मैं अपो पूरी इन्फरमीशन मिल जाएगी और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट में कुछ कहना चाहतें कमेंट करें चनल अब तक आपने मेरा सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंट सुचाने को ज़रूर सब्सक्राइब करने तो चलिए फ्रेंट्स वीडियो स्टार्ट करते हैं और अभी मैं एक नॉर्मल रोड चला रहा हूं जहां पर स्पीड्ब्रेकर में में मेरे को पहले कार को कंट्रॉल करना है मैं अभी सेकेंट उटूर मैं इंडिकेटर दूँगा और जैसे ही टर्निंग कि मैंने steering turn करना स्टार्ट कर दिये यह मैं slow moving में turn ले रहा हूं तो मेरे को जितनी space उस side में है देख के मेरे को steering को turn लेना है और साथ ही साथ जो आने वाला traffic है उसका ध्यान रखना है दूसरी बात कि मेरे जो car का rear view mirror है मेरे जो right वाला rear view mirror है इसमें मुझे देखना है कि मेरे car का back side जो है कोई चीज से attack तो नहीं रहा या फिर कोई चीज से hit तो नहीं हो रहा तो suppose मैं turn ले रहा हूं मैंने steering ज्यादा turn ले लिया अगर तो मेरे car के जो पीछे के side है जो back side है वो कहीं भी hit हो सकता है या कोई put path है या corner में कोई pillar है या कोई wall है उससे hit हो सकता है इसलिए मैं बड़े अराम से turn लूँगा और साथ ही साथ मैंने आपको अभी turn लेके तो दिखा दिया लेकिन जो steering turn लेके straight करना है वो मैं फिर से अभी दिखाता हूं आपको turn कब लेना और turn करके steering को straight करना है तो अभी मैं second year से third year में जा रहा हूं फिर्टी प्लस की speed हो गई है अभी मैं 40 की speed में हूं तो अभी location जो आ रही है यहां पे फिर से एक speed breaker है कि यह speed breaker मैं cross करूंगा speed breaker cross करने से पहले मुझे slow down करनी होगी कार यह देखिए मैंने कार को slow down किया अभी मैंने first year लगा लिया क्योंकि speed breaker steep है double है इसलिए अब मैं indicator दूँगा यह देखिए कार का steering मैंने पूरा turn कर लिया क्योंकि मेरे पास opposite में उतनी जगा नहीं है यह देखिए यह hit हो सकती है इसलिए अभी मैं क्या करूंगा थोड़ा सा back कर लूँगा और यह steering turn लिया मैंने यह देखिए मैंने full steering turn लिया जैसे ही मेरी कार almost half turn हो जाएगी तो मैं steering को straight करना start कर दूँगा और straight करना जो होता है जो straight करना होता है हाफ टर्ण लेने के बाद स्रेट नहीं करता हूं तो मेरी car क्या turn लेकर उस location पहुँच जाएगी तो जो कि मुझे नहीं करना है मुझे turn लेने के बाद अपनी कार को control करना है तो steering को straight करना है यूजली क्या होता है जो नए ड्राइविंग कर रहे होते हैं या नए सीख रहे होते हैं वो टर्निंग के बाद यह चीज़ समझना समझ नहीं बात है कि कब स्ट्रेट करना है मैं स्ट्रेइड को सब्सक्राइब करना तो फ्रेंट जैसे कि यूटर्ण की वीडियो होने वाली है यूटर्ण में हमें ज्यादा साफधानी देनी होती है अपने कलच की साधी साधी स्टेरिंग की स्टेरिंग क्योंकि अगर आप ज्यादा इस टर्न ले लिए तो आपको स्टेट करना होगा आप नए सीख रहे हैं या न्यू ड्राइवर हैं या अभी जिस्ट चलाने स्टार्ट की हैं तो आपसे रिक्वेश्ट करूंगा आप एक काम करिए अपनी कार को उपन स्पेस में लेके जाईए उसके बाद आप जज्ज्मेंट लगाईए फिर अपनी कार को क्या है आप न अप लोली स्टेरिंग में जैसे यह देखिए अभी मैं स्पीड में ले लिया हूं कार को अपनी थोड़ी मेरे कार की स्पीड आगे यह 50 प्लस की अब यहां से जब मैं टर्ण लेना है स्टार्ट करूंगा आगे यू टर्न आदे तो मैं दिखाता हूं पहले मैं इंडिकेटर करूंगा अब मैं फिर से फिर लगा रहा हूं इंडिकेटर दिया मैंने पूरा स्टेरिंग टर्ण ले लिया और राइट साइड में मैं ध्यान दिया कि कुछ लग तो नहीं रहा या हीट तो नहीं और पीछे से कोई वहीकल तो नहीं आ रही है इस चीज का मुझे ध्यान देना है प इदर जा रहां या उधर जा रहा हूं तो इस चीज का मैं ध्यान देना में के बाद आमएं स्टेरिंग कुमाएं के वापेश Şimdi से कार को अपनी स्ट्रेट रखना है लेते हैं कि अससितना कंट्रोल करना चाहिए अपने कंट्रोल और ओना इंडिकेटर जरूर दर लिए विर्वी मिरर चेक करें कौन सी कार यह कौन से यह यह कौन सी मेर यह कौन सा परोच करे आप है यह को अगर यह चीज ऑपन स्पेस में हमें प्रैक्टिस करिए आप कौणिट प्रॉकर हो जाए तो आप फिज़ों कार को अपनी यू टर्ण ले सकते हैं अभी मैं आपको ट्राफिक में ले जाके दिखाता हूँ किस kijता हूँ अभी यहां से राइट टर्न ले ले गांऊ कर्द सकते हैं अभी जो मैंने आपको टर्न लेकर दिखाया था अक डिवायडर सके के बाद मैंने यूटर्ण लिया था इस तरह का ट्राफिक का इस तरह का सिट्योशन होती है जहां पर बहुत वे ट्राफिक होता है तो इस जगह में यूटर्ण कैसे लेंगे तो अभी देखिए मेरे पास स्पेस है मैं आगे लेके जाता हूं फिर आपको दिखाता हूं यूटर्ण करके पहले मैंने इनको टिपर दिया फिर होरन बजा दिया ताकि यह अलर्ट हो जाए कि मैं इनको वर टेक लेने वाला हूं पिश्चिश का द्यान लगे मैं यहां आ गया हूं यहां से मुझे यूटर्ण लेना है मैं दोनों तरफ चेक कर लूँगा कि दोनों तरफ से कोई कार तो नहीं आ रही है कोई वहिकल तो नहीं आ रही मैंने इंडिकेटर दिया राइट का मैंने पूरा इस्टरिंग टरन कर लिया साथ ही साथ मैं रियर स्पेस में मैं करके दिखा रहा हूँ अगर आपको चोड़ी सरक दिखती है तो आप सिंगल टाइम में यूटर्ण ले सकते हैं तो अभी चलता हूँ थोड़े से ट्राफिक वाले लोकेशन में त्राफिक में थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देना पड़ता है क्योंकि आपको ट्राफिक के या आपके साथ चल रही है या ऑपसीट से रही है और साथ ही साथ अपने आपको कंट्रोल करना है क्लंच कंट्रोल करना है अगर बीच में चानक लिए ब्रेकिंग करना है तो कि सिचimento करना रहा थी है तोड़ा लाइट ट्राफिक है यहां पर अभी यहां से मैं आगे जाओंगा फिर वहां से यू टर्ण करके दिखाओंगा आपको तो चुकि यू टर्ण के बारे में फ्रेंट्स ये वीडियो उसमें मैं आपको और एक इंफोमेशन दे दूँ आप जब भी टर्ण लें, यू टर्लें कभी आप पैनिक नहीं हो और ऐसा नहीं करें कि रशली आपने टर्ण लेना है आप बड़े एक दम पेशन से लीघे क्योंकि जब आप यूटर्ण ले रहे होते हैं कही ना कहीं ऐसी लोकेशन होती है तो मर्जिंग ट्राफिक की या चारो मर्जिंग ट्राफिक की हो सकती है इधर से भी आ उदर से भी आ रहाएं, बदब चारो तरफ से आपके पास ट्राफिक आ रहा है, इंफेक्ट आप जहां से टर्ण ले रहे हैं, वहां से भी ट्राफिक है, तो आपने इसीच का बहुत ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि आप अगर तरण ले रहे हैं तो आप पैनिक अगर होते हैं तो आप कफूस हो जाएंगे किधर से ट्राफिक आ रहा हैं और किस तरह से कंट्रोल करें तो इसलिए मैंने पहले मैंचन कि आपको कि अगर आप ओपन स्पेस में हैं पहले जाके वहाँ पे ट्राइल करें आप कॉंफिडेंट हो जाएं तो ही आप रोड पे या फिर ट्राफिक वाली लोकेशन पे आप टर्न लें अभी देखें यहां से मैं यू टर्न लेता हूं कि मैंने इंडिकेटर दे दिया कि यहां से ज्यादा रश नहीं है तो मैं आगे चलता हूं आगे में सिग्नल भी मिलेगा मुझे टर्न के लिए कि आगे वाली सिग्नल से टर्न लेके दिखाता हूं क्राफिक मिलता है मुझे तो कि यहां से स्पीड प्रेकर स्टार्ट हुआ मैंने स्टोडाउन किया कि कार को मैं उस तरह से कंट्रोल करूंगा जैसे जैसे मुझे आगे सिचुएशन दिखेगी सब्स मुझे ट्राफिक दिख रहा है तो मैं ट्राफिक क्या को बहुत स्लो कर लूँगा कंट्रोल करते वे अपने क्लच के साथ मुव्मेंट लूँगा अभी जैसे देखिए आगे सिग्नल है रेड स्टॉप है अब मुझे यू टर्ण लेना होगा तो मैं सब्स इंडिकेटर देता हूं इंडिकेटर लगाने के बाद जैसे ही सिग्नल होगा ग सिग्नल हो गया है अब मैं आगे कार बढ़ा रहा हूं अपनी मेरे को राइट टर्ण के सिग्नल मिल गया है तो मुझे द्यान देते हैं अपनी कार को जहां भी लूँगा या फिर मैं टर्ण लूँगा तो इंडिकेशन जरूर दूँगा आगे से एक तर्ण आने वाला है वहां से फिर से आपको यू टर्ण करके दिखाऊंगा अभी मेरी कार 40 । 70 कि में मैंने यहां से ऐंडीकेटर देडिया और यहां मेरे साथ ट्राफिक से truth कर रहा है मेरे लेफ्ट से की लोगत रocy कर लह है चो से लिए आगर यह तो मुझे कंट्रल कंट्रोल कॉंप्प्लीट ली करना हमेर देखे स्टमारत फिर्स थाप अगिया तो возьme प्रेक अप्लाई करके कार को स्टॉप करता और अकॉर्डिंगली फिर मैं मूव करता अपनी कार को आगे के तरह करने से आप जो इन्फोर्मेशन मैंने आपको दी है उसके अगर आप कंट्रोल करते हैं अपनी कार को अपने स्टेरिंग को आप पहले प्रैक्टिस करेंगे उस को ट्राफिक में भी चलाने में अभी मैं उस सिक्निल में फिर से आ गया हूं यहां से मुझे सब्सक्राइब लेना है तो मैंने इंडिकेटर दे दिया मैं यहां से यूटर नहीं लूँगा अभी किस तरह से हमें ब्रेकिंग का भी अपलाई करना है वीच भीच में तो अब आपको मेरी यह वीडियो पसंद आई हो गए तो पसंदे थो लॉक्स करें कमें में कुछ कहना चाहते कमें टरें और अब तक आमने में चानल सब्सक्राइब करनें अधिन्यों जरूर को जब कि अख अवार गर दिशावर रंत अो लगल मेंद नहीं है कुछ रिख जा है बाइक भाल की से लौ है अवार बार दोका है अवार रहीं के जा इब शेड़ रहत है है अवार के फुट रहत है वहते है जो है दो ले दो फ्रख टो की से लिएगा है, kita भीज़